दोस्तों, यूं तो मातृत्व ईश्वर का दिया हुआ एक अनमोल उपहार है, लेकिन कभी-कभी हमारी असावधानी की वजह से और हमारी नासमझी की वजह से हमें मुसीबत में डाल देता है, खासकर उन महिलाओं को जिन्हें डायबिटीज़, हार्ट प्रॉब्लम या इम्यूनोलॉजिकल रोग होते हैं। ऐसी लेडीज़ की किस तरह से सुरक्षा की जाए, उनके गर्भ में पल रहे बच्चे को किस प्रकार से सुरक्षित रखा जाए, यही सब जानकारी देने के लिए हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं फेमस गायनाकोलॉजिस्ट, जो कि एक प्रोफेसर भी हैं और प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, डॉक्टर गणेश शिंदे, और उनका साथ दे रही हैं private practitioner doctor Veena Shinde. आइए उनका स्वागत करते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
नमस्ते।
नमस्कार। डॉक्टर गणेश, सबसे पहला प्रश्न ये पूछना चाहेंगे कि high risk pregnancy क्या होती है?
देखिए, high risk pregnancy इसमें मोड़ती है जहाँ रूटीन प्रेगनेंसी जिसमें कोई प्रॉब्लम्स ना हो, नॉर्मल है, फिजियोलॉजिकल। ऐसे भी प्रेगनेंसी हमने पिछले एपिसोड में कहा कि एक फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है, एक नैसर्गिक प्रक्रिया है।
जी।
बट कुछ ऐसे सिचुएशंस आते हैं जहाँ औरत की जान को या उनके स्वास्थ्य को खतरा पहुंचता है या पहुंचने की संभावना होती है, और उसमें पल रहे गर्भ को भी जान का खतरा या उनके जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, जिसको हम मॉर्बिडिटी बोलते हैं, मॉर्बिडिटी और मॉर्टेलिटी, ये दोनों को अगर इसमें कोई गुंजाइश हो मॉर्टेलिटी की या मॉर्बिडिटी की, मदर को एंड और फीटस को, तो ऐसी स्थिति की प्रेगनेंसी को हम लोग high risk pregnancy बोलते हैं।
जी। जी। जी।
तो जाहिर है ये प्रेगनेंसी में हमें काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ती है और ये जो रिस्क है ये नौ महीने के दरमियान हो सकती है, डिलीवरी के टाइम पे हो सकती है या डिलीवरी के पश्चात भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस दिखते हैं।
ये डिटेक्ट करने के लिए अगर पेशेंट प्रेगनेंसी से पहले आता है तो उसकी सारी जांच करके इजी किया जा सकता है।
जी।
जैसे कि डायबिटीज़ के बारे में बताया था कि अगर पेशेंट डायबिटिक हो और वो इंसुलिन पे प्रेगनेंसी से पहले से हो, जो ह्यूमन इंसुलिन होता है वो कुछ मात्रा में दिया जाता है प्रेगनेंसी में, और जैसे depending on the sugar level उसको हम लोग टाइट्रेट करते हैं।
जी जी।
उसमें पेशेंट को एजुकेट किया जाता है कि शुगर लो भी नहीं होना चाहिए और हाई भी नहीं होना चाहिए। बहुत लो अगर शुगर हो जाता है तो पेशेंट कोमा में भी जा सकता है, और अगर शुगर बहुत हाई हो जाता है तो बच्चे की जो साइज़ है वो बहुत बड़ी भी हो सकती है और बच्चा मंद बुद्धि का या अपंग भी पैदा हो सकता है या उसका मिसकैरेज भी हो सकता है प्रेगनेंसी के दौरान।
जी जी।
तो इसलिए पेशेंट को सिखाना, यानी पेशेंट को सिखाने के लिए थोड़ा वक्त लगता है। पेशेंट को कभी-कभी हम लोग हॉस्पिटल में रखते हैं और इंसुलिन लेवल टाइट्रेट करके फिर एक फिक्स डोज पे उनको अपने हाथ से लेने को सिखाते हैं।
इसके साथ साथ उनको अपनी यूरिन शुगर या ब्लड शुगर चेक करने की भी हम लोग आदत लगाते हैं, ताकि अगर आसपास कोई डॉक्टर ना हो या उनको कोई फैसिलिटी ना हो तो वो खुद से अपना शुगर टेस्ट करके अपनी खुद की इंसुलिन की डोज टाइट्रेट कर सके और कोई भी इमरजेंसी में वो हेल्पलेस नहीं हो।
जी। जी।
और इसी तरीके से जब हम लोग वो पेशेंट को आगे लेके जाते हैं और जब डिलीवरी होती है, डिलीवरी के बाद भी उसका शुगर टाइट्रेट करना पड़ता है। डिलीवरी के बाद कभी-कभी बच्चा जो होता है उसका शुगर बहुत डाउन होता है, तो उसको ग्लूकोज की ड्रिप लगाई जाती है, उसकी स्पेशल केयर होती है। अगर ये सब सुविधा पेशेंट को मिलती है तो high risk pregnancy अच्छे से संभल जाती है।
जैसे high risk pregnancy को कैटेगराइज करना हो या उसकी एग्जाम्पल देके, उदाहरण देके उसकी लिस्ट अगर आ, कुछ बतानी हो थोड़ी सी, तो हम लोग मदर में कुछ बीमारियां जैसे मदर को हार्ट डिजीज़ है, समझो पता चला कि कोई वाल्व काम नहीं कर रहा है या हृदय में होल है पहले से और उसके ऊपर वो प्रेग्नेंट हो गई है, या फिर उसको अस्थमा की बीमारी है, या किसी कारणवश उसको टीबी है, या फिर जैसे मैडम ने बताया वो डायबिटीज़ ऑलरेडी उनको है, तो या फिर ऐसी कोई इम्यूनोलॉजिकल
जी।
हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है, मल्टीपल प्रेगनेंसीज हो सकती है और सीवियर अनीमिया हो, किसी किसी का हीमोग्लोबिन नाइन्थ मंथ में थ्री भी दिखता है, जहाँ बारह होना चाहिए वहाँ थ्री होता है।
हाई ब्लड प्रेशर पहले से है, करेक्ट करेक्ट तो
तो ऐसी स्थिति में ये high risk pregnancy होती है क्योंकि बच्चा भी छोटा रहता है और डिलीवरी के टाइम पे बहुत ब्लीडिंग हो सकती है।
जी।
करेक्ट। और इसमें ऐसा देखा गया है कि इनमें ऑपरेशन की मात्रा, सिजेरियन की जो चांसेस है, इनमें थोड़ा ज़्यादा पाई है, ताकि to give good prospect to the baby. तो हम लोग Correct time करना पड़ता है।
यानी you must time the delivery.
बहुत बार नौ महीने तक हम इनको नहीं ले जा सकते। जैसे मैच्योरिटी दिखी बच्चे में और कुछ ब्लड प्रेशर है, जैसे कितनी भी दवा देने के बावजूद भी ये ब्लड प्रेशर को बिल्कुल नॉर्मल नहीं किया जा सकता है।
जी।
ऐसे कुछ जैसे pregnancy induced hypertension, pregnancy के कारण, बच्चे के कारण मदर में ब्लड प्रेशर बढ़ते रहता है। हम लोग उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, दवा देते हैं, कुछ नमक कम खाना या नहीं खाना, रेस्ट है, एक पोस्चर है, फिर ब्लड प्रेशर की गोलियां है,
जी जी जी।
योगा है,
योगा है, ये सब चीज़ बताने के बावजूद पेशेंट बराबर से उसको फॉलो करने के बावजूद भी ये ब्लड प्रेशर इसलिए है ताकि पेट में बच्चा है।
जी।
तो ये जो ब्लड प्रेशर है ये बच्चे की कद को कम कर देता है। जैसे नॉर्मली बच्चा एक हद तक ग्रो होना चाहिए, ये बच्चा चार हफ्ते का डेफिसिट पाता है,
ब्लड सर्कुलेशन में कमकुवत होती है क्योंकि दबाव के अंदर वो प्रेशर के अंदर सर्कुलेशन बच्चे को जाता है।
कम हो जाता है।
जी।
तो जो वेसल्स होती है वो कंस्ट्रिक्ट होती है, इसकी वजह से माँ से बच्चे को खून कम जाता है और बच्चा श्रंकन हो जाता है।
तो ऐसे अगर प्रेगनेंसी जिसको हम लोग इंट्रा यूट्राइन ग्रोथ रिटार्डेशन बोलते हैं, यानी गर्भ के बच्चेदानी के अंदर ही गर्भ का अपना बढ़ना एक सीमित तक स्लो हो जाता है, रिटार्ड हो जाता है, तो ऐसे करेक्ट,
और साथ साथ मदर को टॉक्सेमिया होता है। टॉक्सेमिया का मतलब है बहुत सारी सूजन आ जाती है पूरे बदन पे और आईज बल्ज होने लगती है। कभी कभी मदर को फिट्स भी आ सकती है प्रेगनेंसी के दौरान because of the high blood pressure. सितारे दिखने लगते हैं और हो सकता है कि माँ बेहोश भी हो सकती है।
ओकेजनली जानलेवा भी हो सकता है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में हम लोगों को ये बच्चा जो है नौ महीने तक नहीं रख सकते। तो जहाँ पता चला कि इसकी मैच्योरिटी ठीक है, ये बाहर के इंटेंसिव केयर यूनिट में इसको और बढ़ाया जा सकता है, तो अंदर का एटमॉस्फेयर जो हॉस्टाइल हो जाता है, अभी बच्चे को बाहर निकालने की नौबत आ जाती है। तो ऐसे टाइम पे हम लोग उनको इलेक्टिव सिजेरियन करके या फिर इंड्यूस करके टाइम से पहले, मुद्दत से पहले उसको डिलीवर करना पड़ता है। तो जैसे देखिए जुड़वा बच्चा, हमारे साइंस में जुड़वा बच्चा इज़ ऑल्सो high risk, क्योंकि उसके अपने कॉम्प्लिकेशंस है। ऐसे कई बार पाया है कि पहला बच्चा डिलीवर हुआ है और दूसरा बच्चा आड़ा हो गया, तो ये high risk होती है। तो इसमें कभी भी ऑपरेशन की नौबत आ सकती है। जैसे मैडम ने बताया, ऑपरेशन की नौबत बोले तो फिर एनेस्थेसिया और ब्लीडिंग ज़्यादा होने का चांस।
जी।
देखिए सिजेरियन या इंस्ट्रूमेंटल डिलीवरी ऐसे देखा जाए तो it's not a natural way of delivery, it is unnatural, man made है।
ji.
तो जो कुदरती है वो कुदरती है, जो मैन मेड है वो कुदरत को जहाँ अगर कुदरत साथ नहीं दे रहा है या फिर एक फ्रेंड बन के कुदरत को ऐड करते हुए कोई मुश्किल से औरत को बाहर निकालना है तो फिर ये डिलीवरी के बारे में सोचा जाता है। But otherwise as far as possible जहाँ natural डिलीवरी हो वो अच्छा ही रहता है। तो अगर देखिए पहले अगर सिजेरियन हुआ हो और दूसरी बार अगर प्रेगनेंसी रहती है और फिर वो डिलीवरी के लिए आती है, तो ये प्रेगनेंसी भी high risk में आती है। इसमें बच्चेदानी अंदर से फटने का डर रहता है। जब दूसरी जचकी, दूसरी प्रेगनेंसी के टाइम पे अगर लेबर शुरू, लेबर पेन शुरू हो तो वो टाइम पे ये अंदर से फटने का या रप्चर यूट्रस जिसको बोलते हैं, इसका डर रहता है।
लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर बार अगर पहला सिजेरियन हो तो दूसरी प्रेगनेंसी सिजेरियन से ही हो।
जी।
हो सकता है कि नॉर्मल डिलीवरी भी हो जाए।
But it's high risk pregnancy.
It's a high risk pregnancy,
Yes, it requires a hospital delivery and it requires a hospital delivery with a anaesthetist stand by.
yes, under supervision.
जी।
कभी भी उसका नॉर्मल से सिजेरियन में रूपांतर हो सकता है।
जैसे ब्लड प्रेशर अगर बढ़ता हो तो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन, तो वहाँ प्रोटीन की मात्रा को संतुलित मात्रा में देना पड़ता है।
बढ़ा दिया जाता है प्रोटीन की मात्रा।
ज़्यादा भी तो थोड़े बढ़ाते हैं हम लोग, लेकिन कौन से प्रोटीन्स उनको देने चाहिए? कुछ प्रोटीन्स हानिकारक होते हैं। अगर मात्रा कुछ हद से बढ़ गई तो वो भी हानिकारक उनके किडनी के लिए हो सकता है।
जी।
तो अक्सर ऐसी स्थिति में हम लोग डाइटिशियन की भी मदद लेते हैं और वो हिसाब से उनको वो diet प्रिस्क्राइब करते हैं जाके वो फॉलो करके आगे।
जी। जी। जी, डाइटिशियन की बात हुई है तो आइए हम अपनी डाइटिशियन योगिता जी से जानते हैं कि वो इस बारे में क्या कहती हैं।
आज हमारा टॉपिक है high risk pregnancy. हम लोग उसमें तीन टॉपिक्स का डिस्कशन करेंगे। पहला है एनीमिया, ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़। ये तीनों चीज़ में बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है। एनीमिया जो हमारा खून बढ़ाता है, जो खून बढ़ने के कारण बच्चे को भी ब्लड सप्लाई मिलता है, वो उसका ब्रेन और फीटल डेवलपमेंट में बहुत ही इम्पॉर्टेंट काम करता है। एनीमिया कम होने के कारण बॉडी में वाटर रिटेंशन बहुत ही बढ़ जाता है, वीकनेस आती है, ब्लड प्रेशर कभी-कभी डाउन हो जाता है और हमारा फोकस और कंसंट्रेशन कम हो जाता है, कभी चक्कर आ जाते हैं, भूख कम लगती है, इरिटेशन और डिप्रेशन ज़्यादा आ जाता है। खून की मात्रा बढ़ाने के लिए हमें छोटी-छोटी चीज़ें को इनकॉर्पोरेट करना चाहिए अपने diet में। मॉर्निंग मिल्क के साथ थोड़े ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे, जैसे बादाम है, अखरोट है, किशमिश है, उस हिसाब अंजीर है, खजूर है, इनसे हमारा आयरन बढ़ता है। आयरन इंटेक बढ़ाने के लिए हमें हर एक मील में कुछ ना कुछ आयरन का प्रोडक्ट इंक्लूड करना चाहिए। जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो नॉनवेज ले सकते हैं, नहीं तो फिर हम लोग उसको वेजिटेरियन diet में भी इंक्लूड कर सकते हैं। हमें नॉर्मल रेसिपीज़ में पोहा है, इडली सांभर है, नाचनी की रोटी है, मिक्स आटे की रोटी है, सिंग चना और गुड़ है। हम लोग मेथी के लड्डू बना के खा सकते हैं, मिल्क शेक्स पी सकते हैं ड्राई फ्रूट का। इसी हिसाब से हर एक स्मॉल स्मॉल थिंग्स इंक्लूड करने से हमारा आयरन बढ़ता है। अभी हम डिस्कस करेंगे कि हम डायबिटीज़ में क्या खा सकते हैं और क्या नहीं खा सकते हैं। डायबिटीज़ में हम खाली शक्कर वाली चीज़ें नहीं खा सकते और मीठा नहीं खा सकते, उस otherwise there is no problem in eating. सुबह हम नाश्ते में इडली है, सैंडविच है, कोई मिक्स आटे की रोटी हो सकती है, एग वाइट हो सकता है ब्रेड के साथ, या तो उपमा, पोहा, रवा का उत्तपा, ये सब खा सकते हैं। बीच में मिड मील आता है जिसमें हम फ्रूट है, बटर मिल्क है, सूप है, वेजिटेबल जूस है, एक मुट्ठी चना है, ये खा सकते हैं। एक छोटी सी मील होती है लेकिन ये बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है शुगर लेवल कंटेन करने में। फिर आगे लंच आता है जिसमें हम लोग रोटी, सब्जी, दाल और थोड़ा सा चावल ले सकते हैं। अगर रोटी ज़्यादा खानी है तो चावल बंद करना पड़ता है।